हेलो गाइस, आज हम ये designer Blouse cutting करेंगे। जिस तरह का आप देख रहे हो, ये एक टॉप का डिज़ाइन है, लेकिन हम इसको ब्लाउज़ में कन्वर्ट करके इसका Blouse cutting करेंगे। तो ये देखिए, ये जो भी फैब्रिक है, स्ट्रेचेबल फैब्रिक में बना हुआ है। हम इसको प्रिंसेस कट में कटिंग करके बनाएंगे। आप इसको जो है ड्रेस में भी कन्वर्ट कर सकते हो और टॉप में भी कर सकते हो और ब्लाउज भी बना सकते हो। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम एक निशान लगा लेंगे। ये शोल्डर का निशान है, यहीं से हम लेंथ, डाट पॉइंट का लेंथ, दोनों लेंथ हम निकालेंगे। और यहाँ सबसे पहले देखिए हम डाट पॉइंट निकालेंगे तो डाट पॉइंट सवा दस इंच पे है और लेंथ हमारा जो है फोर्टीन हाफ पे है। तो इस तरह हम दोनों निशानों को इस तरह से लगा लेंगे। तो इस तरह से पहला हमारा काम हो गया, इस तरह निशान लगा लेना है, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे कि इन निशानों को बड़ा करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम शोल्डर नाप लेते हैं। तो शोल्डर देखिए कितना हमारा, वो भी फोर्टीन हाफ पे है। तो फोर्टीन हाफ है तो इस तरह लगा के सवा सात पे और आधा इंच की तरफ अंदर खींच लेंगे। तो इससे क्या होगा कि हमारा जो नेक है वो टाइट बैठेगा। और एक इंच डाउन करके हमको इस तरह से निशान नीचे लगा लेना है। अब तीन इंच का ब्रॉडिंग देके नेक का हम इस तरह से शोल्डर स्लोप दे देंगे। तो इस तरह देने से एकदम परफेक्ट हो जाता है। शोल्डर कभी भी कम करके फ्रंट का काटा जाता है ताकि नेक हमारा टाइट बैठे, झोल नहीं आना चाहिए। तो इस हिसाब से बराबर कर लेना है। इस तरह चार इंच नीचे हम आके और वहाँ पे हम माइनस कर लेंगे, आधा इंच और माइनस कर लेंगे। तो आधा इंच और माइनस कर लेंगे तो अच्छी तरह से यहाँ पे हमारा जो भी हमारा क्रॉस फ्रंट होता है वो अच्छी तरह से बैठता है। आपको अगर स्लीवलेस बना रहे हो तो इतना ज़रूरत नहीं पड़ता है, लेकिन फिर भी आप कर लोगे तो बेहतर रहेगा, ठीक है। तो इस तरीके से करना है। और इस तरह से हम डाट पॉइंट का सेंटर निकालेंगे तो जो भी हमारा जो भी चेस्ट है, अब फुल चेस्ट है उसके हिसाब से फोर इंच होता है, लेकिन हम थोड़ा माइनस करके लगाएं। तो इस तरह से आपको लगा के इन लाइनों को थोड़ा सीधा कर लेना है। अभी क्लियर दिखाई देने लगा है, तो इस तरह से पहले कर लेना है। तो अब हम इसका कट देंगे। तो जिस तरह का ये शेप है उस तरह का हम प्रिंसेस कट का शेप पहले देंगे और इसको प्रिंसेस कट में ही कटिंग करेंगे तो ही ये बैठेगा डिज़ाइन, क्योंकि ये जो बना हुआ है मॉडल ने पहना है वो प्रिंसेस कट में नहीं है, वो नॉर्मली कटा हुआ है, बराबर स्ट्रेच होकर बैठा है। इस तरह से देखिए मैंने पौने तीन के करीब एक निशान लगा के और वहाँ मैंने एक निशान लगा लिया। जो अंदर का शॉर्ट ब्लाउज दिख रहा है उसका लेंथ है ये। तो इस तरीके से आप देखो किस तरह करना है। और नेक का हम ब्रॉडिंग पहले यहाँ पे कर लेंगे, पहले हम अंदर वाला चौड़ा वाला कटिंग करेंगे नेक, उसके बाद हम ऊपर वाला कटिंग करेंगे। तो इस तरह से मैंने आठ इंच पे एक डाउन करके इस तरह से ले लिया है। आप कम ज़्यादा कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है, जितने पे मैंने लिया है उतने पे भी कर सकते हो, कम ज़्यादा भी कर सकते हो। और यहाँ पे सवा इंच के करीब मैंने डाट को आगे की तरफ बढ़ा लिया है। सवा से डेढ़ इंच भी आप बढ़ाओगे चलेगा, कोई उसमें मसला नहीं है। इस तरह जितना लेंथ हमारा इधर का है उतना ही लेंथ इधर लगा देना है। तो इस तरह से लगा लेने से ज्वाइंट करेंगे तो हमारा बराबर आएगा। तो इस तरह निशान जब लग जाएगा तो हम क्या करेंगे, अब नीचे का हम डाट देंगे।
तो नीचे का डाट देखिए हमने तीन इंच पे लिया है। तो तीन इंच पे लिया तो यहाँ पे हमको ज़्यादा नहीं देना है, डाट कम लेना है। तो यहाँ पे देखिए क्योंकि ये ऊपर है इसलिए हमने सवा दो इंच पे दिया है। इस तरह से देख के हमको निशान लगा लेना है। ये नीचे जाएगा तो तीन इंच हो जाता है। तो इस तरीके से ऊपर है तो ये सवा दो इंच का ही है। तो ठीक है, तो इस तरह ये कम ज़्यादा होता है। तो इस तरह कम ज़्यादा डाट मैं लगाता हूँ। आप लोग को लगता है किसी में कम किसी में ज़्यादा क्यों लगाता हूँ, तो ये सब टेक्निक के ऊपर मैं लगाता हूँ। अभी ब्लाउज़ का लेंथ जितना है उससे हमको लेंथ बढ़ाना पड़ेगा तो होगा। तो देखिए हमने थोड़ा नीचे बढ़ा लिया है। इस तरह बढ़ा के एक सीधा निशान इस तरह से हल्का सा स्लोप देते हुए नीचे की तरफ आना है। और स्ट्रेट भी कर लोगे तो भी चलेगा। तो चलो मैं थोड़ा स्ट्रेट पे लगा के दिखा देता हूँ आपको। थोड़ा स्लोप लोगे तो भी चलता है, स्ट्रेट लोगे तो भी चलेगा, क्योंकि पट्टा है। हमको इस तरह से जो देख देख रहे हो आप लेफ्ट साइड में लगा हुआ है, उसी पट्टे का निशान हम लगाएंगे। तो पहले हम ऊपर के ब्लाउज़ का कटिंग कर रहे हैं जो अंदर का ब्लाउज़ है। तो इस तरह से हमको अपर चेस्ट नाप लेना है और जो भी अपर चेस्ट है वो थर्टी फाइव हाफ है, उतने पे निशान लगाना है और एक इंच हमको आगे बढ़ाना है। एक इंच बढ़ा के हम लगा लेंगे क्योंकि हम डाट देने वाले हैं ऊपर ज़्यादा, तो इसीलिए हमने एक इंच बढ़ाया है। और इस तरह से हम आर्मोल को घुमा के चेक कर लेंगे, जितना हमारा आर्मोल है उतना आता है तो समझो परफेक्ट है वो। कम आता है तो आप बढ़ा लो, ज़्यादा होता है थोड़ा ऊपर की तरफ कर लो। इस तरह से फिर से चेक करके हम देखेंगे। तो देखिए जो भी हमारा आर्मोल है सत्रह इंच वो बराबर आ गया है। इस तरह से कर लेंगे, हल्का सा कम है तो नीचे उतार देंगे। ठीक है, अब हम देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, कमर नापेंगे। तो कमर हमको थोड़ा नीचे नापना है, तो नीचे नापेंगे तो ही बराबर होगा। तो नीचे नापेंगे तो हमारा वहाँ पे बराबर आ जाएगा। तो देखिए तीन इंच का यहाँ पे डाट हुआ है। तो इस तरह से जो भी उस तरफ का हिस्सा है उस तरह हम माइनस कर लेंगे और माइनस करके कमर का नाप लगाएंगे। तो इस तरह से घुमा के इस तरह कमर का नाप लगा लेंगे तो हमारा जो भी हमारा वेस्ट है थर्टी वन, उस हिसाब से पौने आठ इंच पे हमको लगा लेना है। ठीक है, तो इस तरह से लगा लेंगे तो ये बराबर हो जाएगा। इस तरह लगाने के बाद में इस तरह शेप दे देंगे, सीधा ही दे देंगे, इस तरह से स्ट्रेट दे देना है ताकि वो बराबर हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से हमने निशान लगा लिया। तो अब लगाने के बाद में अब इसको यहाँ का शेप जो है पैनल का वो हम दे देंगे। जो प्रिंसेस कट का शेप होता है उसको हम भी यहाँ पे अभी कंप्लीट कर लेंगे। तो इस तरह से हमारा अंदर का ब्लाउज हो गया। अब इसी ब्लाउज़ के हिसाब से ऊपर का भी कटेगा, लेकिन थोड़ा लंबा कटेगा। तो हम क्या करेंगे कि ये हमारा मार्किंग हो गया है। अब यहाँ पे छोटा नेक जो आप देख रहे हो दूसरे पार्ट में, हम उसका निशान लगाएंगे। तो इस तरीके से क्या करना है, पाँच इंच पे लेना है, साढ़े चार इंच पे लेना है, जो भी आपको लेना है उस हिसाब से आप कर सकते हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो आपके ऊपर है मेजरमेंट, आप अपने हिसाब से देखो कितने पे करना है। मैं पाँच इंच पे लगा रहा हूँ और इस तरह से टी शर्ट जैसा छोटा सा नेक दे दूंगा यहाँ पे, क्योंकि हमको फ़ोटो को देख के करना है तो उस हिसाब से मैं कर रहा हूँ। अब ये करने के बाद हम दूसरा पेपर रख के हम कटिंग कर लेंगे, क्योंकि हमको दो पार्ट में करेंगे तभी आपको समझ में आएगा। एक पार्ट में कर देंगे तो आप अंदर का ये देख लिए, ऊपर का कैसे पता चलेगा आपको। तो इस पर मैं दूसरा वाला नहीं कर सकता, तो इसलिए हमको अभी दूसरा पेपर लेके और सेम टू सेम इस तरह से रख के कटिंग करना है और कटिंग करके मैं आपको दो पार्ट में दिखाऊँगा। अलग अलग कलर भी लेने की कोशिश करूँगा तो अच्छी तरह से आपको समझ में आएगा। तो इस तरीके से करेंगे तो एकदम परफेक्ट हो जाएगा। तो ये मार्किंग मेरा हो गया, देखो किस तरह का ड्रॉफ्टिंग दिखता है। तो इस तरह से ही आप इसको टॉप में भी कर सकते हो कन्वर्ट। आप इसको नीचे से चोली क्रॉस कट में भी लगा के, आप घेरा लगा के आप एक ड्रेस भी बना सकते हो। आपके ऊपर है जो बनाना है इसमें बना सकते हो। पैनल वाला ड्रेस बना सकते हो, जैसे लॉन्ग ड्रेस होता है, अनारकली होता है या कुछ भी है आप कर सकते हो। स्लीव भी लगा सकते हो। इसमें बहुत सारे ऑप्शन होते हैं। ब्लाउज अगर आपको कटिंग करना आता है तो आप इसमें बहुत कुछ कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। तो देखिए मैंने ये रख लिया। अब इसको फोल्ड करके हम इसको क्या करेंगे, नीचे की तरफ रख के और आपको दिखाएंगे कि किस तरह से ये कटिंग हो रहा है, किस तरह से ये बैठेगा। तो अभी हमको जो वो डिज़ाइन का शेप दिख रहा है, जो आप देख रहे हो लेफ्ट शोल्डर से होते हुए लेफ्ट की तरफ ही ऐसा राउंड होके आया है डिज़ाइन, वो किस तरह से आया है उसको हमको अभी इस पर नीचे वाले पार्ट पे कटिंग करना पड़ेगा। तो उस तरह करके इस तरह हम पहले बराबर कर लेंगे। बराबर करके हम इसको सेम टू सेम पहले ऊपर का नेक है उसको कटिंग करेंगे और उसके बाद हम कन्वर्ट करेंगे कि किस तरह करना है। तो इस तरह पिन लगा के मैं कटिंग करके आपको अच्छी तरह दिखा देता हूँ। तो जब मैं ये कर लूँगा तो आपको बराबर समझ में अच्छी तरह से आ जाएगा कि किस तरह से कटिंग इस तरह टाइप का होता है तो होता है। तो इस तरीके से कर लेना है, ठीक है। अभी बहुत से भाई लोग का ये कहना है कि मतलब जो भी हैं हमारे सब्सक्राइबर बोलते हैं कि स्टिचिंग भी दिखाया करो, तो आप लोग ये जब वो ये भेजते हो मुझे इमेज वगैरह, उस इमेज के हिसाब से मैं कटिंग करता हूँ तो स्टिचिंग कैसे कर पाऊँगा आप खुद बताओ। क्योंकि अगर मैं अपना ऑर्डर का अगर जो भी बना रहा हूँ उसका मैं वीडियो बनाऊँ, कटिंग करूँ, कटिंग बताऊँ तो उसका स्टिचिंग भी आपको दिखा सकता हूँ, लेकिन ये इसको कैसे मैं दिखाऊँगा मुझे समझ में नहीं आता है। तो इस तरह देखिए पहले डिज़ाइन को इस तरह से उतार लेना है, जिस तरह का दिख रहा है मैंने किया है तो इस तरह से इस तरह से घुमा के कर लेना है। तो देखिए अभी इमेज के जैसा हो गया है। अब हम क्या करेंगे कि इसको कटिंग कर लेंगे। तो कटिंग करने के बाद में हम सेट करके आपको दिखाते हैं। तो इसका नेक बड़ा कर लेंगे, जो अंदर वाला है, अंदर और ऊपर वाले का छोटा ही रहने देंगे। अब प्रिंसेस कट को भी काट लेंगे, लेंथ हम शॉर्ट कर लेंगे अंदर वाले का, और ऊपर वाले का लेंथ हम बड़ा ही रखेंगे, ठीक है। तो इस तरह से सेट करके कटिंग कर लेना है। तो वन पार्ट में भी आप कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। तो स्टिचिंग करके मैं आपको दिखाने वाला हूँ, लेकिन मेरे ऑर्डर के जो भी रहेंगे फैब्रिक कपड़े रहेंगे वो मैं दिखाने वाला हूँ। इस तरह आप लोग डिमांड जो करते हो कि ये पैटर्न कटिंग करके दिखाओ, तो उसमें मैं स्टिचिंग नहीं कर पाऊँगा, क्योंकि स्टिचिंग करके मैं करूँगा क्या। और दूसरी बात है कि स्टिचिंग मेरा चार्ज बहुत ज़्यादा है, इसलिए मैं नहीं करता हूँ कि मेरा बहुत वेस्ट होएगा। अभी मेरे पास जो है स्टिचिंग चार्ज ही मुझे ढाई हज़ार रुपये ब्लाउज, नॉर्मल ब्लाउज़ का शुरू होता है, उसके बाद से आगे की तरफ ही है। तो एक नॉर्मल भी ब्लाउज आपको स्टिच करके बताता हूँ तो मेरा कितना बड़ा नुकसान हो जाता है। आपसे चार्ज तो मैं करता नहीं हूँ, तो इसलिए जो है आप लोग नुकसान में मुझे मत डालो, क्योंकि मैं वीडियो डालूँगा, लेकिन कौन सा डालूँगा जो मैं अपने क्लाइंट के लिए बनाता रहूँगा, जो भी ऑर्डर रहेगा तो उस हिसाब से मैं डालता रहूँगा। लेकिन आप लोग के डिज़ाइन के हिसाब से मैं कटिंग करके इसलिए दिखाता हूँ कि आप लोग बोलते हो कि मुझे ज़रा ये पैटर्न कटिंग करके दिखा दो, वो दिखा दो, तो उस हिसाब से मैं करता हूँ। तो उसमें क्या स्टिचिंग मैं नहीं दिखा सकता, इसमें प्रॉब्लम हो रहा है, ठीक है। तो इसलिए जो है आगे आप लोग वेट करो, मैं सब दिखाने वाला हूँ। तो देखिए मैंने ये साइड का पैनल भी इस तरह से रख के कटिंग कर लिया है, जितना हमारा जो भी लेंथ वगैरह है सब मार्किंग करके। इसलिए जो है आप मेरे कटिंग पे ध्यान दो किस तरह मैं कर रहा हूँ, उस तरह से आप कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरह बराबर जिस तरह हम प्रिंसेस कट काटते हैं उसी तरह किया मैंने, ठीक है। अब हम इसको रख के आपको दिखाएंगे किस तरह का दिखता है। तो बाकी यही प्रॉब्लम है, बाकी कुछ ऐसा नहीं है। मुझे स्टिचिंग करके दिखाने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन दिक्कत ये है कि वेस्टेड होता है मेरे पास। बहुत सारे मेरे पास ऐसे कपड़े, बहुत सारे स्टॉक पड़े हुए हैं जो मेरे पास वेस्टेड है, तो इसलिए जो है मैं ज़्यादा वेस्ट नहीं करना चाहता, तो इसलिए जो है मैं नहीं बनाता हूँ ऐसा। मगर ऑर्डर का जो भी रहता है रहेगा, मैं आप लोग को स्टिचिंग कर कर के दिखाऊंगा। लेकिन मेरे पास स्टिचिंग के लिए मैं आपको बता देता हूँ कि मेरे पास जो लंदन का काम होता है उसमें डिज़ाइन ज़्यादा नहीं चलते हैं, ज़्यादातर एम्ब्रॉयडरी के पार्ट होते हैं। एम्ब्रॉयडरी करवा के हैवी ड्रेस बनते हैं, तो उसमें क्या कोई पैटर्न नहीं होता है, ज़्यादातर प्रिंसेस कट ही होते हैं। तो उसमें मैं स्टिचिंग बार बार प्रिंसेस कट का दिखाऊंगा, वो भी तो अच्छा नहीं लगेगा आपको। आप डिज़ाइन के हिसाब से अगर बोलते हो कि हाँ ये कट करके दिखाओ, करके दिखाओ, तो प्रॉब्लम यही है कि मेरा वेस्टेड होने का चांस है ज़्यादा, तो ये इसलिए मैं स्टिचिंग नहीं दिखा पाता हूँ, बाकी कोई मसला नहीं है। लेकिन आगे जाके अगर देखता हूँ कि ऐसा रहेगा तो फ्रंट पार्ट कम से कम मैं स्टिचिंग कच्चा ऐसा हल्का फुल्का कर करके आप लोग को दिखाऊंगा, आप लोग को नर्वस नहीं करूँगा, ज़रूर कुछ ना कुछ कोशिश करूँगा मैं। लेकिन थोड़ा आजकल बिजी बहुत ज़्यादा हूँ इसलिए नहीं कर पा रहा हूँ, तो थोड़ा वेट करेंगे तो हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह देखिए मैंने शोल्डर का जितना था उतना मार्क, मैंने मार्किंग किया था आगे बढ़ा के, और उस तरह से करके हमने नाप के अब शोल्डर ऊपर की तरफ बढ़ाया था और थोड़ा सा खींच के हमने बैक का लिया था। तो आप पिछले या कोई भी वीडियो में देखेंगे मैं इसी तरीका का कटिंग करता हूँ। तो इस तरीके से करके इस तरह से हमको लेंथ निकाल लेना है। तो इस तरह से लेंथ निकल जाता है। अपर चेस्ट हम नापेंगे, जितना अपर चेस्ट है उतना ही लेंगे। जो भी हमने लूजिंग देना था हमने फ्रंट में दिया है, एक इंच मैंने बढ़ाया था तो कुछ डार्ट में गया है और कुछ जो है इसमें लूजिंग में आ जाएगा। तो आप नाप के जब चेक करोगे पूरा ब्लाउज बनने के बाद में तो परफेक्ट ही आता है। तो इस तरीके से हम बढ़ा के डार्ट के लिए भी नीचे वेस्ट पे निशान लगा लेंगे और इस तरह से निशान को इस तरह कंप्लीट कर लेंगे। तो कंप्लीट करने के बाद में हम क्या करेंगे कि इस तरह से बंद करके और वहाँ पे क्या करेंगे, एक नीचे की तरफ मार्किंग कर लेंगे ताकि हम वहाँ पे कटिंग करके जब डार्ट लगाएंगे तो अच्छी तरह से शेप आ जाएगा। और इस तरह से करके हमको नॉर्मल नेक ही देना है यहाँ पे, क्योंकि जो पैटर्न है इसमें नॉर्मल नेक ही बैठेगा, इसमें कोई लो नेक नहीं बैठेगा। तो आप लो नेक इसमें नहीं बना सकते, तो लो के लिए नहीं जाना आप, क्योंकि नॉर्मल पे जाएगा। हाँ, नॉर्मल के अंदर आपको कोई शेप देना है, जैसे नेक के नीचे जो भी सेंटर पार्ट है, तो कोई डिज़ाइन वहाँ दे सकते हो, लेकिन डायरेक्ट नेक नीचे कटिंग करोगे तो बैठेगा नहीं है, ठीक है। तो उसमें प्रॉब्लम हो सकता है। और अगर, अगर वाकई में आपको नीचे पीछे लो ही चाहिए तो उसके लिए ऑप्शन रहता है, वो हो सकता है। लेकिन इस तरह का जो मैं कटिंग कर रहा हूँ इसमें नहीं बैठेगा, उसके लिए शोल्डर कम करके आपको बैग में जाना पड़ेगा तो होगा। तो वो मैं नहीं बता रहा हूँ, इस तरह से नॉर्मल नेक ही इसमें बता देता हूँ, क्योंकि ये जिस भाई ने भेजा है मुझे, उन्होंने बोला था कि इसको ब्लाउज़ में कन्वर्ट करके इसको बताइए, तो उस हिसाब से मैं कटिंग करके उनको दिखा रहा हूँ, ठीक है। अब उनको कैसा चाहिए था, मुझे इतना मेजरमेंट तो नहीं भेजा था उन्होंने। अगर बोले होते हमको बैग में लो चाहिए तो मैं उसका कुछ ना कुछ रास्ता निकालता। तो अभी मैं नॉर्मल के हिसाब से बता रहा हूँ, ठीक है। तो इस तरीके से कर लेना है। तो ये जो पैटर्न है जो आप देख रहे हो, इमेज देख रहे हो, ये जिस तरह का मैंने कटिंग किया है ये सेम टू सेम वही है, बाकी कुछ इसके बैग में है नहीं, सिंपल ही है। अभी देखिए मैंने इस तरह का कर लिया है। अगर ये मेरा कटिंग कटिंग करने का तरीका, ये आइडिया पसंद आया है तो मेरे चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो, दोस्तों में शेयर ज़रूर करो और दुआ में याद रखो। चलिए वीडियो एंड करते हैं। अल्लाह हाफिज़।